हेलो नमस्कार। आज बात करते हैं भारत Pakistan 1999 World Cup के उस मैच की जो करगिल लड़ाई के दौरान खेला गया था। जो हालात आज हैं वही हालात आज से 20 साल पहले भी थे। इस वक्त अगर भारत और पाकिस्तान सरहद पर जंग के बारे में सोच रहे हैं या माहौल कुछ इस तरह का बना हुआ है कि आ, शायद आर पार की लड़ाई हो, आज से 20 साल पहले भी हालात कुछ इसी तरह के थे। परवेज़ मुशर्रफ ने कू किया था पाकिस्तान में, वहाँ के प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ को पता नहीं चला, उनकी कुर्सी चली गई और मुशर्रफ जो कि आर्मी के जनरल भी थे, उन्होंने भारत पर चढ़ाई कर दी थी। ये करगिल की लड़ाई थी जो कि टेक्निकली 14 मई को शुरू हुई थी और ये लड़ाई 20 जून खत्म हुई थी। 1999 की मैं बात कर रहा हूं। और उसी दौरान इंग्लैंड में World Cup खेला जा रहा था। अच्छा, वो World Cup बड़ा अजीब सा World Cup था क्योंकि भारत की टीम अच्छी थी लेकिन भारत की टीम सुपर सिक्स के आगे जा नहीं पाई। लेकिन एक मुकाबला ऐसा था जो लोग आज भी नहीं भूलते। वो मैच खेला गया था मैनचेस्टर, उसी मैदान में जहां पर इस साल 16 जून को भारत और पाकिस्तान की टीमें आमने सामने हो सकती हैं। अब उस वक्त हालात क्या होंगे, क्या भारत पाकिस्तान को World Cup में खेलेगा नहीं खेलेगा, वक्त बताएगा। लेकिन अगर वक्त की सुई पीछे जाए और 20 साल की उन यादों को ताज़ा करे, उस वक्त मैं इंडियन एक्सप्रेस अखबार में काम करता था और मेरा काम यह था कि मैं डेस्क पर हेल्प करूं। एक यंग राइटर होने के नाते cricket का मुझे शौक भी बहुत ज़्यादा था और वो World Cup ऐसा था जिसमें राहुल द्रविड़ ने खूब सारे रन बनाए थे। लेकिन ये मैच टेंशन भरा मैच था क्योंकि करगिल में लड़ाई चल रही थी और वहां पर मैदान पर लड़ाई थी मैनचेस्टर 8 जून को। 8 जून सर्द सुबह थी। मैनचेस्टर में वैसे भी थोड़ी ठंड ज़्यादा होती है और कहते हैं कि मैनचेस्टर में अगर कोई भी टेस्ट मैच बिना बरसात के निकल जाए तो वो गनीमत हो, लेकिन ये वनडे मैच था। 8 जून 1999, नीले कपड़ों में भारतीय टीम और हरे कपड़ों में पाकिस्तान की टीम। पाकिस्तान के कप्तान थे वसीम अकरम, भारत के कप्तान थे मोहम्मद अजहरुद्दीन। और दोनों कप्तान जब टॉस के लिए उतरे तो ठंड का माहौल था, सुबह रोशनी भी कम थी क्योंकि जब धूप नहीं निकली तो बादलों के बीच वो मैच खेला गया। तो मुझे याद है कि सुबह कमेंटेटर्स ने कहा था कि कंडीशंस को देखते हुए पाकिस्तान बहुत बड़ा दावेदार है, बहुत बड़ा फेवरेट होगा, क्योंकि पाकिस्तान के पास आउटस्टैंडिंग फास्ट बॉलर थे, वसीम अकरम थे, शोएब अख्तर थे और उनके पास रजाक और अजहर महमूद के तौर पर अच्छे ऑलराउंडर्स भी थे और सकलैन मुश्ताक उनके स्पिनर थे। भारत की पहले बैटिंग आई, भारत के सलामी बल्लेबाज थे आ, सचिन तेंदुलकर। आपको याद होगा सौरव गांगुली उस मैच में नहीं खेले थे चोट की वजह से। सौरव गांगुली उस मैच से पुल आउट कर गए थे और सदगोपन रमेश और सचिन ने ओपन किया था। रमेश ने 20 रन बनाए और सचिन ने 45 रन बनाए। सचिन अच्छा खेल रहे थे और उस वक्त सचिन तेंदुलकर अपनी पीक पे थे। पीक का मतलब है कि सचिन तेंदुलकर से दुनिया डरती थी। और उसी World Cup के दौरान आपको याद है उनके पिताजी का देहांत भी हुआ था और सचिन ने रन भी बनाए थे। तो सचिन तेंदुलकर जब तक बैटिंग कर रहे थे पाकिस्तान डरा हुआ था, सहमा हुआ था। वो इसलिए सहमे हुए थे क्योंकि सचिन तेंदुलकर अगर लंबी पारी खेलते तो मैच को बदल सकते थे। लेकिन भारत की दिक्कत यह थी कि सचिन के 45, रमेश के 20 और राहुल द्रविड़ के जो इकसठ रन थे वो उस रेट पर नहीं आ रहे थे जिस रेट से भारत चाहता था। यानी कि पाकिस्तान ने अच्छी गेंदबाजी की और पाकिस्तान की पकड़ में था मैच। फिर कप्तान मोहम्मद अजहरुद्दीन ने एक तेज तर्रार पारी खेली। अजहरुद्दीन ने बनाए उनसठ रन सिर्फ 77 गेंदों में और खास बात यह थी कि सकलैन मुश्ताक जो उस वक्त दूसरा से सारी दुनिया को परेशान करते थे, अंत के जो ओवर थे, जो लास्ट 10 ओवर थे, अजहर भाई ने सकलैन मुश्ताक को टारगेट किया, उनको लंबी हिटें भी मारी और सकलैन मुश्ताक का बड़ा रेयर फेलियर था उस दिन, उनको 10 ओवर में खूब सारे रन बने और भारत जैसे तैसे करते करते 227 रन तक पहुंच गया 6 विकेटों के नुकसान पर। अब आज की तारीख में 50 ओवर में 227 रन 6 विकेटें रन काफ़ी नहीं होते, लेकिन जैसे मैंने बताया वर्ल्ड कप इंग्लैंड में था, उस दिन सर्दी थी और जब उस तरह की कंडीशंस होती हैं गेंद सीम भी करता है और उस वक्त ये वाइट कुकाबुरा का गेंद नहीं इस्तेमाल होता था, वाइट रीडर्स का गेंद इस्तेमाल होता था जो इंग्लैंड में बनता था और वो गेंद वाइट भी स्विंग करता था। कुकाबुरा का गेंद तो स्विंग नहीं करता। सीमिंग कंडीशंस, मैनचेस्टर का मैदान, उसके बाद वाइट रीडर्स का बॉल जो कि स्विंग हो रहा है और उस दौरान भारत ने 227 रन बना तो दिए 6 विकेटों के नुकसान पर, लेकिन पाकिस्तान की बल्लेबाजी भी बड़ी आ, मजबूत थी। आ, अब सवाल यही था कि दोपहर को जब भारतीय वक्त अनुसार दोपहर को मैच शुरू होता है 3 बजे और जब 6:30 के करीब भारत की पारी खत्म हुई, उस वक्त शायद आप किसी भी शहर में हो, दिल्ली में हो, चंडीगढ़ में हो, मुंबई में हो, कोलकाता में हो या फिर छोटे गांव में हो, लोग अपने घर टीवी के सामने बैठे हुए थे, टीवी के सामने बैठे हुए थे और आपको शहर में लोग नहीं दिख रहे थे क्योंकि हर कोई ये दुआ मांग रहा था कि भारत जीते। उसके बाद उस दिन भारत ने ऐसी गेंदबाजी की जो कहते हैं ना कि मतलब कभी कभी होती है। जवागल श्रीनाथ और वेंकटेश प्रसाद, ये दो तेज गेंदबाज दोनों बैंगलोर के रहने वाले, उन्होंने ड्रीम स्पेल डाला। पाकिस्तान आ, के पास एक बहुत बड़े बल्लेबाज थे सईद अनवर, और सईद अनवर का भारत के खिलाफ रिकॉर्ड बड़ा अच्छा था। उनके पास इजाज अहमद थे, शाहिद अफरीदी ओपन करते थे, फिर इंजमाम उल हक थे और सलीम मलिक भी थे। हालांकि सलीम मलिक का वो एक ऐसा फेज था जब बस उनकी cricket जा रही थी, लेकिन सलीम मलिक अभी बड़े जारहाना खिलाड़ी थे और भारत को खौफ होता था। सईद अनवर का विकेट क्रिटिकल था। सईद अनवर ने 36 रन बनाए, अफरीदी जल्दी आउट हो गए थे क्योंकि जब भारत ने गेंदबाजी शुरू की तो श्रीनाथ ने और वेंकटेश प्रसाद ने खूब स्विंग और सीम कराया और इन दोनों ने ड्रीम स्पेल किया। उसके बाद अब देखिए मैं स्कोर शीट आपको बता दूं, इजाज अहमद 11 रन बनाकर आउट हो गए, उसके बाद सलीम मलिक भी जल्दी आउट हो गए, इंजमाम उल हक ने इकतालीस रन बनाए, लेकिन शायद इंजी भाई की वो पारी ऐसी थी जो पाकिस्तान की हार का सबब बनी क्योंकि इकतालीस रन आए तिरानवे गेंदों में। वो इंजमाम उल हक जो तिरानवे गेंदों में 100 रन बनाने की कैपेबिलिटी रखते थे उस दिन स्ट्रगल कर रहे थे। उन्होंने एक एंड पकड़कर जरूर रखा, लेकिन वेंकटेश प्रसाद का जिस तरह से गेंद हिल रहा था, स्विंग हो रहा था, सीम हो रहा था, और श्रीनाथ के पास तो सीम मूवमेंट थी, स्पीड भी थी। पाकिस्तान के बल्लेबाजों को समझ नहीं आ रहा था कि क्या हुआ और दबाव भी बन रहा था।
ये मैच खेला गया था जैसे मैंने बताया मैनचेस्टर में, ओल्ड ट्रैफर्ड मैदान में, और वसीम अकरम जो पाकिस्तान के कप्तान थे, ये उनका होम ग्राउंड था क्योंकि वो इंग्लैंड में लंकाशायर के लिए काउंटी cricket खेलते थे और ज़्यादातर जो उस वक्त क्राउड था वो पाकिस्तानी था क्योंकि वो एरिया ऐसा है वहाँ पर इंडियन पाकिस्तानी बहुत रहते हैं। लेकिन मुझे याद है उस दिन पाकिस्तानी क्राउड ज़्यादा था, वसीम अकरम चूँकि उसी शहर के रहने वाले थे। लेकिन वेंकटेश प्रसाद और जवागल श्रीनाथ ने क्या स्पेल डाला। भारत ने पाकिस्तान को पूरे ओवर नहीं खेलने दिए। तीन विकेटें श्रीनाथ ने ली, पांच विकेटें ली वेंकटेश प्रसाद ने और अनिल कुंबले को भी दो विकेटें मिली और नतीजा ये हुआ कि 180 रन पर पाकिस्तान ऑल आउट हो गया। चलिए जीत हो गई भारत की। और मैदान में अगर आपको विजुअल्स दिखें, आ, मतलब खिलाड़ी जो थे भारत के, ऐसा लगा जैसे वर्ल्ड कप ही जीत गए। हालांकि टीम सुपर सिक्स से बाहर हो गई और यही पाकिस्तान की टीम वर्ल्ड कप फाइनल खेली थी 1999 में, लेकिन भारत के खिलाड़ियों को ऐसा लगा कि भाई हमने वर्ल्ड कप जीत लिया है, क्योंकि बैकग्राउंड जैसे मैंने आपको बताया इस मैच की ये थी कि टेंशन बहुत ज़्यादा थी। कपिल देव जो कि उन्नीस सौ तिरासी वर्ल्ड कप विनिंग टीम के कप्तान थे, जब करगिल का वॉर चल रहा था और वहां पर शहादत हो रही थी, उन्होंने एक एग्जीबिशन मैच कराया था। फिल्म स्टार्स और क्रिकेटर्स को लेकर गए थे करगिल में, वो उन्होंने मार्टियर्स के लिए ये मैच करवाया और उस मैच के जो प्रोसीड्स थे वो उन परिवारों को गए जिनको जिनके लोग शहीद हुए थे। और उस वक्त पूरे देश में माहौल जो है वो जंग का था, एक तरफ जंग और दूसरी तरफ ये cricket वर्ल्ड कप। सबसे खूबसूरत उस दिन जो लम्हा था या जो दृश्य थे, आप पता नहीं आपको वो पुरानी फुटेज कहीं मिल सकती है कि नहीं मिल सकती है, हम सब ने देखा। रात के तकरीबन साढ़े दस के करीब भारत की जीत हुई थी भारतीय वक्त अनुसार। और जो आपके सैनिक थे, जो आपकी आर्मी थी, जो आपके जवान थे, जो टाइगर हिल की लड़ाई के लिए करगिल में लड़ रहे थे, उन्होंने रात को जश्न मनाया। हर न्यूज़ चैनल पर उस वक्त वो तस्वीरें आई, अगले दिन अखबार में वो तस्वीरें आई और सबका ये कहना था जवानों का कि आज हमने दिवाली मनाई है, क्योंकि करगिल से हजारों मील दूर इंग्लैंड में भारत ने पाकिस्तान को मैदान में हराया था। वो मैच कभी भुला नहीं सकते। ये कहना गलत नहीं होगा कि भारत ने मैदान पर भी उस वक्त पाकिस्तान को हराया था और इस लड़ाई में करगिल में भी भारत की ही जीत हुई थी। मैच से जुड़े आपके हर सवाल का हम देंगे जवाब। जानने के लिए हर update, live analysis, special interviews download कीजिए स्पोर्ट्स तक ऐप।